कल की वीडियो का रिस्पांस देखकर मुझे यकीन हो गया कि आप लोग लूसेंट्स को काफ़ी अच्छे तरीके से पढ़ रहे हैं और काफ़ी अच्छा से पसंद कर रहे हैं। तो आप लोगों की डिमांड के ऊपर मैंने 50 एमसीक्यू कर दिया। मैंने कल 30 क्वेश्चंस दिया था, लेकिन आप लोगों का कमेंट्स देखकर मुझे यकीन हो गया कि यहाँ क्वेश्चंस को इंक्रीज़ करना चाहिए, तो मैंने यहाँ पे 50 एमसीक्यू कर दिया है। तो इस वीडियो को एंड तक देखिए और फटाफट क्वेश्चंस का सॉल्व कीजिएगा, बताइएगा कितना आप कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखते हैं आज की इस वीडियो में आपकी परफॉर्मेंस क्या रहती है। बिना किसी देर की वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन ये है कि सिंधु घाटी की सभ्यता में घोड़े के अवशेष कहाँ से मिले हैं? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन हम ए को टिक करेंगे, सुतकोदता। ध्यान रखेंगे यहाँ पे ये मिस्टेक लिखा गया, सुतकोदता यहाँ पे होना चाहिए। ठीक है, लोथल और सुधकोदता जो कि सिंधु सभ्यता का बंदरगाह था, ध्यान रखेंगे सुतकोदता जो है, या फिर हम कह सकते हैं कि लोथल है। लोथल और सुध सुधकोदता दोनों ही बंदरगाह शहर थे सिंधु घाटी सभ्यता के। ठीक है, और एक चीज़ मैं आपको और बता दूं, यहाँ पे आप ध्यान रखेंगे सुतकोदता से जो कि एंटीमनी के एक छड़ भी मिला है, ये पॉइंट थोड़ा सा इंपॉर्टेंट होगा, इसको भी आप याद रखिएगा। सेकंड क्वेश्चन ये कि हड़प्पा सभ्यता किस युग की थी? यहाँ पे जो भी मैंने क्वेश्चंस लिया है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वो अक्सर एग्जाम्स में पूछे गए। ठीक है, हड़प्पा सभ्यता किस युग की थी? तो सही आंसर यहाँ पे हो जाता है कि कांस्य युगीन सभ्यता मानी जाती थी, ए बिल्कुल सही होगा। वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले आपको एक चैलेंज देता हूँ, अगर आप इतना कर लेते हैं तो मान करके चलेंगे कि आप काफ़ी अच्छे तरीके से लूसेंट को पढ़ रखें। ठीक है, जनरल कैटेगरी 44, बीसी कैटेगरीज के लिए 41, एससी के लिए 37 और एसटी कैटेगरीज के लिए 40 मार्क्स यहाँ पे मैंने रखा है। इतना आप कंप्लीट कर लीजिए तो मानूंगा कि आपने काफ़ी अच्छे तरीके से प्रिपरेशन करी है लूसेंट्स की। तो चलिए इस वीडियो को हम आगे बढ़ाते हैं। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करके जाइएगा, साथ ही साथ चैनल पे पहली बार आए इसी तरह की रोज़ाना मॉक टेस्ट देना चाहते हैं, पूरे लूसेंट्स को कंप्लीट करना चाहते हैं जो कि मॉक टेस्ट के साथ, तो आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिएगा। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं। अगला प्रश्न ये कह रहा है कि थानेश्वर में वर्धन वंश या फिर इसको हम कह सकते हैं कि पुष्यभूति वंश की स्थापना किसने की थी? तो इसका सही आंसर हो जाता है पुष्यभूति वर्धन। ऑप्शन हम यहाँ पे सी को टिक करेंगे। ठीक है, और क्वेश्चंस की अगर हम बात करें, इसमें एक और पूछा यह जा सकता है कि इस वंश की स्वतंत्रता का जन्मदाता किसे माना जाता है? तो प्रभाकर वर्धन, जो कि हर्षवर्धन के पिता थे। ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। चलिए इस फोर्थ क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होना चाहिए कि कदम राज्य की स्थापना मयूर शर्मन ने की थी, उसने अपनी राजधानी बनाई थी। कदम राज्य की स्थापना जो है वो मयूर शर्मन ने की थी। यहाँ से एक क्वेश्चन ये पूछा जा सकता है, तो इसको भी आप याद रखिएगा। उसने अपनी राजधानी कहाँ पे बनाई थी? वैजयंती या फिर वनवासी कह सकते हैं, ऑप्शन सी को टिक करेंगे। अगला प्रश्न ये कह रहा है कि 712 ईस्वी में सिंध पर अरबों के आक्रमण के समय वहां का शासक कौन था?
वहाँ के शासक कौन थे? तो दाहिर थे, ठीक है, ऑप्शन बी बिल्कुल सही होगा, दाहिर वहाँ के शासक थे। अगला प्रश्न है कि सिंध सभ्यता के घर किससे बने थे, बनाए जाते थे? सिंधु सभ्यता में जो घर बनाए जाते थे किससे बनाए जाते थे? तो सिंधु सभ्यता का जो घर होता था वो पक्की ईंटों का हुआ करता था, इसलिए हम ऑप्शन डी को टिक करेंगे, इनमें से कोई नहीं। देखिए मैं आपको बता दूं कि मैं किसी भी किसी क्वेश्चंस में जो कि ऑप्शंस को भी चेंज कर दूंगा, ताकि अगर आपको परफेक्टली याद हो तो आप टच कर सकते हो, अदरवाइज कुछ लोग जो कि ऑप्शंस को याद कर लेते हैं, तो ऐसा बिल्कुल भी ना करें, क्योंकि ऑप्शंस एग्जाम्स में आपको ये आ, कह सकते हैं कि दुर्घटना घटित हो सकता है, ठीक है। तो बस आप क्वेश्चंस का राइट आंसर गेस करने की कोशिश कीजिएगा। तो यहाँ पे सही आंसर क्या होगा? इनमें से कोई नहीं, पक्की ईंटों से बनी होती थी। और मैंने आपको कल की वीडियो में बताया था कि पक्की ईंटों का जो साक्ष्य मिला था कहाँ से मिला था, तो पक्की ईंटों का साक्ष्य कालीबंगन से मिला था। और कालीबंगन किस स्टेट में पड़ता है? तो ये राजस्थान में स्थित है, ध्यान रखेंगे। जुते हुए खेत के साक्ष्य और साथ ही साथ पक्की ईंटों की जो साक्ष्य मिले वो कालीबंगन से मिले। नेक्स्ट क्वेश्चन, सर्वप्रथम भारत में जजिया कर लगाने का श्रेय सिंध के विजेता मोहम्मद बिन कासिम को दिया जाता है, ठीक है। उसने किस वर्ग को इस कर से मुक्त रखा था? तो बताइए। जजिया कर लगाने का जो सबसे पहला श्रेय दिया जाता है वो मोहम्मद बिन कासिम को दिया जाता है, लेकिन किस वर्ग को उसने जजिया कर से मुक्त रखा था? तो ब्राह्मणों को मुक्त रखा था। लेकिन मैं आपको बता दूं कि सल्तनत काल में, ठीक है, सल्तनत के इतिहास में प्रथम बार ऐसा हुआ था कि फिरोज शाह तुगलक जो उसने ब्राह्मणों पर भी जजिया कर लगाना स्टार्ट किया था। तो ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि सल्तनत काल में सबसे पहले जो कि ब्राह्मणों पर जजिया कर किसने स्टार्ट किया था? तो फिरोज शाह तुगलक ने स्टार्ट किया था। अगला प्रश्न क्या है कि दिल्ली का, जिसको दिल्ली कहा जाता है, दिल्ली नगर की स्थापना किसने की थी? दिल्ली नगर की स्थापना किसने की थी? तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हम किसे टिक करेंगे? ऑप्शन बी, ठीक है, तोमर नरेश जो अनंगपाल हैं उन्होंने इसकी स्थापना की थी दिल्ली, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न ये कह रहा है कि ईडीपी क्या है? ईडीपी क्या है? यहाँ पे इसका फुल फॉर्म आपको बताना है कि ईडीपी का फुल फॉर्म क्या होता है। तो मैं आपको बता दूं कि ईडीपी का फुल फॉर्म होता है electronic data processing, option D को टिक करेंगे, ठीक है, इलेक्ट्रॉनिक डेटा प्रोसेसिंग। नेक्स्ट प्रश्न है कि अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? ये क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत बार रिपीट होते रहता है। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस प्रत्येक वर्ष 8 मार्च को मनाया जाता है, यहाँ पे ऑप्शन बी को टिक करेंगे। लेकिन यहाँ पे जो भी मैंने यहाँ पे लगा रखा है वो भी इंपॉर्टेंट ही है, इसके बारे में आपको बताता हूँ। 22 मई, देखिए 22 मई जो होता है वो विश्व जैव विविधता दिवस के रूप में मनाया जाता है। साथ ही साथ 11 मई की बात करें तो 11 मई राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस के रूप में इंपॉर्टेंट है। और 11 जुलाई तो बहुत बार रिपीट होता है, तो 11 जुलाई विश्व जनसंख्या दिवस के रूप में मनाया जाता है, ठीक है ना। अगला प्रश्न, हितोपदेश नामक पुस्तक के लेखक कौन है? हितोपदेश नामक पुस्तक के लेखक कौन है बताइए।
तो ध्यान रखिएगा हितोपदेश पुस्तक के लेखक नारायण पंडित, ऑप्शन बी को टिक करेंगे। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं कि इनकी एक और पुस्तक थी जो कि काफ़ी चर्चा में रहती थी और वो पुस्तक जो है वो गणित कौमुदी, ठीक है, गणित कौमुदी भी जो है नारायण पंडित के द्वारा ही लिखी गई है। और हम ये कह सकते हैं कि गणित कौमुदी संस्कृत में रचित गणित ग्रंथ था, ठीक है, गणित ग्रंथ था, संस्कृत में लिखी गई। अगला प्रश्न, नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है कि निम्नलिखित में से कौन विश्व की सबसे बड़ी झील है। देखिए यहाँ से कई सारे क्वेश्चंस बनते हैं और मैं कुछ क्वेश्चंस आपके साथ शेयर भी करूंगा। तो फिलहाल अगर हम बात करें कि निम्नलिखित में से कौन विश्व की सबसे बड़ी झील है, तो यहाँ पे सबसे बड़ी झील की बात करें तो कैस्पियन सागर। एक्चुअली ये झील ही है लेकिन इसका आकार इतना ज़्यादा है, बहुत बड़े आकार होने की वजह से इसको एक सागर का नाम दिया गया, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे विश्व की सबसे बड़ी झील कैस्पियन, ठीक है, कैस्पियन सागर। और अगर क्वेश्चंस में पूछता कि मीठे पानी की सबसे बड़ी झील कौन सी है तो सुपीरियर झील को टिक करते हैं। फिलहाल यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए। देखिए एक क्वेश्चन यहाँ से घुमाकर पूछा जाता है कि कैस्पियन सागर से कौन कौन से देश सटे हुए हैं, ठीक है, तो इनको आप नाम जरूर याद रखें, जैसे कि अजरबैजान, ईरान, कजाकिस्तान, रूस और तुर्कमेनिस्तान। यानी ये पांच जो ऐसे देश हैं वो कैस्पियन सागर से अपनी सीमा को साझा करते हैं, ठीक है, ये चीज़ आपको ध्यान रखना। छोटा सा मैंने ट्रिक भी बना रखा, आप इस ट्रिक के मदद से भी याद रख सकते हैं। ईरा आज तू रुक, ठीक है, ईरा आज तू रुक, ईरा कोई लड़की का नाम आप याद रख सकते हैं, ईरा आज तू रुक, उसको रुकने के लिए आप बोल रहे हैं। इस तरह से आप छोटा मोटा तरीका से आप याद कर सकते हैं, बाकी आपकी मर्जी, चाहे आप रट करके याद रखो इन पांच देशों के नाम, लेकिन मेरा मकसद ये है कि आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए फिलहाल हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। और अगला प्रश्न ये कि विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है? विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है? तो राइट आंसर यहाँ पे क्या होगा? विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात के रूप में हम लोग जानते हैं एंजिल जलप्रपात, साल्ट एंजिल जलप्रपात, साल्टो एंजिल अक्सर देखने को मिलता है। लेकिन एंजिल जलप्रपात एक्चुअली में है कहाँ, ये आपको ध्यान रखना है। तो ये जो पड़ता है वो दक्षिण अमेरिका में पड़ता है। दक्षिण अमेरिका का जो एक देश है वेनेजुएला, वेनेजुएला में स्थित है। अच्छा, क्वेश्चन पूछ ले कि वेनेजुएला की राजधानी क्या होती है, तब हम क्या कहेंगे? तो ध्यान रखेंगे वेनेजुएला की राजधानी होती है काराकस, ठीक है, काराकस। और वेनेजुएला को दक्षिण अमेरिका का प्रवेश द्वार के नाम से भी जाना जाता है, तो ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट बन जाता है। अगला प्रश्न है कि कनाडा के मध्य अक्षांशीय घास के मैदान क्या कहलाते हैं? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताइए। कनाडा के मध्य अक्षांशीय घास के मैदान को हम लोग किस नाम से जानते हैं? प्रेरी के नाम से जानते हैं। और आपको ये पता है कि उत्तरी अमेरिका के घास के मैदान को प्रेरी के नाम से जाना जाता है। डाउन्स जो होता है वो ऑस्ट्रेलिया से संबंधित है। स्टेपीज जो होता है वो एशियाई समझ कह सकते हैं, रूस और एशिया जो है इनको हम यूरेशिया कह सकते हैं, यूरेशिया से संबंधित है। और पंपास तो आपको पता है अर्जेंटीना से संबंधित है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन कि ल्यूमेन किसका मात्रक है, बताइए। ल्यूमेन जो है वो किसका मात्रक है? तो यहाँ पे करेक्ट आंसर किसे टिक करेंगे? ऑप्शन बी अगर आपने टिक किया तो ऑप्शन बी बिल्कुल सही है। ज्योति फ्लक्स का मात्रक यहाँ पे कह सकते हैं ल्यूमेन होता है। नेक्स्ट प्रश्न है कि मार्ले मिंटो सुधार बिल किस वर्ष में पारित किया गया था? मार्ले मिंटो सुधार बिल जो वो किस वर्ष में पारित किया गया था?
तो यहाँ पे सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी 1909 बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। मैं आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट करूंगा कि इस वीडियो को अपने सभी ग्रुप में अपने सभी फ्रेंड के साथ ज़रूर शेयर करें, क्योंकि जो लूसेंट है वो कंपलसरी सभी को पढ़ना नेसेसरी होता है, चाहे किसी भी एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप छोटा सा आप हेल्प कर सक-, कर सकते हैं उनके अपने फ्रेंड्स की जो कि शेयर करने में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है कि उस शासक का नाम क्या है जिसने विजय स्तंभ, जिसको हम कह सकते हैं टावर ऑफ विक्ट्री, का निर्माण कराया था। विजय स्तंभ का निर्माण किसने कराया था? तो ध्यान रखिएगा विजय स्तंभ का निर्माण राणा कुंभा ने कराया था। यहाँ पे हम ऑप्शन ए को टिक करेंगे, राणा कुंभा ने कराया था। और क्वेश्चंस पूछ ले कि कब कराया था, तो ध्यान रखेंगे 1440 से 48 के बीच इसका निर्माण कराया गया था। राजस्थान के चित्तौड़गढ़ में स्थित है, ये भी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट प्रश्न की पृथ्वीराज रासो निम्नलिखित में से किसने लिखा है? पृथ्वीराज रासो निम्नलिखित में से किसने लिखा है? तो सही आंसर क्या होगा? चंद्रबदाई, ठीक है, चंद्रबदाई यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। अगर हम बात करें बाकी ऑप्शंस के बारे में, देखिए भवभूति से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछा जाता है तो उत्तर रामचरित्र के बारे में ध्यान रखेंगे, उत्तर रामचरित्र भवभूति ने लिखा है। जयदेव जो कि अक्सर पेपर में ये देखने को मिलता है, लक्ष्मण सेन के ये दरबारी कवि थे और इनकी जो, जो लिख रचना है हम कह सकते हैं जयदेव की रचना क्या थी, तो ध्यान रखिएगा उनकी जो रचना थी गीत गोविंद, ठीक है, गीत गोविंद इनकी रचना थी। बाणभट्ट के बारे में आपको पता है, बाणभट्ट जो थे किसके दरबारी कवि थे? हर्षवर्धन के दरबारी कवि थे और हर्षचरित्र की रचना इन्होंने की थी बाणभट्ट ने, ठीक है। इन सभी पॉइंट्स को आप याद रखें क्योंकि अक्सर ये पेपर में पूछे जाते हैं। अगला प्रश्न है कि पूर्ण मध्यकालीन भारत के शासन राजवंशों में उनकी राजधानियों का मेल कीजिए, यानी आपको यहाँ पे उनके राज्य और उनके राजधानी के साथ मैच करना है और बताइए कि कौन किसके साथ सही तरीके से मैच करता है। चलिए एक एक करके मैच करके देखते हैं। अगर हम बात करें कि प्रतिहार और परिहार, यानी कि प्रतिहार की राजधानी की देखें तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा? प्रतिहार की राजधानी थी कनौज। चंदेलों की राजधानी क्या थी? खजुराहो, ये ध्यान रखेंगे। परमार की बात करें, जिसको पवार भी कहा जाता है, परमार, तो ये धारा ध्यान रखेंगे, धार करेक्ट होगा। और उसी तरह से चालुक्य या फिर सोलंकी की बात करें तो अनहिलवाड़ा। तो यहाँ पे सभी के सभी बिल्कुल सही तरीके से मैच किया गया, इसलिए ऑप्शन हम सी को टिक करेंगे, ऑप्शन सी करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है कि ताशकंद शहर स्थित है, बताइए कि ताशकंद शहर स्थित है, तो यहाँ पे सही आंसर क्या होगा? एक्चुअली मैं आपको बता दूं कि ताशकंद जो है वो उज्बेकिस्तान की राजधानी ही होती है, ठीक है, उज्बेकिस्तान की राजधानी ही होता है ताशकंद। तो यहाँ पे सही आंसर होगा ऑप्शन ए। अच्छा, आपके लिए एक छोटा सा क्वेश्चन मैं पूछता हूँ, नीचे कमेंट करके सभी लोग बताइएगा कि ताशकंद समझौता जो हुआ था वो कब हुआ था, उसका एग्जैक्ट डेट के साथ आप, अगर आपको डेट नहीं पता है तो कोई प्रॉब्लम नहीं, आप इसमें भी बता सकते हैं कि कब हुआ था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए कि वियतनाम के स्वतंत्रता आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था। देखिए ये क्वेश्चन हाल ही में बिहार ईएसआई के एग्जाम्स में पूछा गया था, सभी लोगों को पता होगा कि वियतनाम के स्वतंत्रता आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था। अगर आपने ईएसआई का एग्जाम दिया है तो आपको डेफिनेटली ये चीज़ पता होगा।
तो सही आंसर क्या होगा? हो ची मिन यहाँ पे करेक्ट होगा, ऑप्शन हम डी को टिक करेंगे, हो ची मिन। नेक्स्ट क्वेश्चन कि भारत का प्रमाणिक समय उस स्थान का स्थानीय समय है जो स्थित है, यानी किसके समीप से होकर के ये गुजरता है। जो मैंने आपको कल की वीडियो में बताया था, साढ़े बयासी डिग्री जो हमारा आ, ये क्या होता है, पूर्वी देशांतर, ठीक है, साढ़े बयासी डिग्री जो पूर्वी देशांतर है वो किससे होकर के गुजरता है, तो ये गुजरता है इलाहाबाद के समीप से, ऑप्शन हम सी को टिक करेंगे। नेक्स्ट प्रश्न क्या है कि भारत का जो कि दूर दक्षिणी भाग, यहाँ पे सॉरी थोड़ा सा मिस्टेक है, दूर दक्षिणी भाग विषुवत रेखा से कितनी दूरी पर है? भारत का दूर दक्षिणी भाग जो वो विषुवत रेखा से कितनी दूरी पर है? आपको पता है कि हमारा जो मुख्य भूमि है, अगर हम यहाँ पे देखें जो मुख्य भूमि है कितना मैंने आपको कल बताया था, आठ डिग्री छः मिनट, ठीक है, आठ डिग्री चार, सॉरी आठ डिग्री चार मिनट बताया था। तो आठ डिग्री चार मिनट जो ये है और ये कहाँ से गुजरता है, आठ डिग्री चार मिनट से, लेकिन विषुवत रेखा का मतलब क्या हुआ कि जीरो डिग्री जो होता है उसको, तो इसके और इसके बीच की जो डिस्टेंस है वो आपसे पूछी जा रही है। तो इन दोनों के बीच की जो दूरी होती है वो कितना होता है, आठ सौ छिहत्तर किलोमीटर, ठीक है, आठ सौ छिहत्तर किलोमीटर, ध्यान रखिएगा, ऑप्शन सी यहाँ पे करेक्ट होगा। नेक्स्ट वन बनता है कि भारत की उत्तर से दक्षिण तक की लंबाई कितनी है। भारत से सॉरी भारत की उत्तर से दक्षिण की लंबाई, यानी कि ऊपर में अगर हम बात करें जम्मू कश्मीर, नीचे कन्याकुमारी, टोटल अगर हम डिस्टेंस देखें तो ये कितना होता है। कल की वीडियो अगर आपने देखी हो तो उसमें आपको ये चीज़ क्लियर कराया था, इसलिए बोलता हूँ कि जो भी वीडियो है वो एक दूसरे से लिंकिंग होती है, तो आप सारे वीडियो को ज़रूर फॉलो किया करें। तो देखिए उत्तर से अगर हम दक्षिण की तरफ बात करें कि भारत की कुल लंबाई कितनी है तो बत्तीस चौदह ध्यान रखेंगे, ऑप्शन हम बी को टिक करेंगे। अगर यही पूछ ले कि पश्चिम से पूर्व की अगर हम बात करें तो वहाँ पर क्या होगा, सॉरी यहाँ पर नॉर्थ है, ये आपका साउथ है और ये हमारा वेस्ट होता है, ठीक है, पश्चिम और ये ईस्ट होता है, ठीक है। तो पश्चिम से पूर्व की अगर हम बात करें तो इसकी डिस्टेंस कितनी होती है, तो इसकी डिस्टेंस होती है उनतीस तैंतीस, ठीक है, उनतीस तैंतीस, तो ये आपको याद रखना है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सारे क्वेश्चंस को ध्यान से देखिए और अच्छे से नोट डाउन चाहो तो आप कर सकते हैं। अगला प्रश्न कि पंजाब हिमालय निम्न में निम्न के बीच स्थित है। पंजाब हिमालय जो पड़ता है वो किन के बीच स्थित है, तो सही आंसर हम किसे टिक करेंगे, सही आंसर होगा ऑप्शन सी, सिंधु तथा सतलज के मध्य, ठीक है, ऑप्शन सी बिल्कुल सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है कि निम्न में से कौन सी पर्वत चोटी संसार की दूसरी सर्वोच्च पर्वत चोटी मानी जाती है, तो यहाँ पे सही आंसर क्या होगा, के टू, जिसको हम लोग गॉडविन ऑस्टिन के नाम से भी जानते हैं, जिसको के टू शॉर्ट में कहा जाता है, ये प्रचलित नाम है के टू, तो इसको ध्यान रखिएगा। इसके बारे में कुछ पॉइंट्स मैंने लिख रखा है, इसको भी देख लेते हैं। देखिए कुछ पॉइंट्स हम यहाँ पे पढ़ के समझते हैं। के टू विश्व का दूसरा सबसे ऊंचा पर्वत है और ये पाक अधिकृत कश्मीर के गिलगित बलूचिस्तान क्षेत्र में काराकोरम पर्वतमाला के बालतोरो, ठीक है, बालतोरो कह सकते हैं, जो ग्लेशियर है उसको हम समझ लीजिए कि बालतोरो में स्थित है। और इसकी ऊंचाई अगर कभी-कभी पूछा जाता है तो छियालीस छियासी सौ ग्यारह मीटर ध्यान रखिएगा। और ये थोड़ा सा डाटा इधर उधर हो सकता है, लेकिन छियासी सौ ये कम कंफर्म है, ठीक है, छियासी सौ ग्यारह लगभग ये आपका है। ये मैंने आपका विकीपीडिया से लिया था, एनसीईआरटी बुक में जो दिया हो आप उसको फॉलो करेंगे, ठीक है।
तो इसकी ऊंचाई इतनी है और ये कह सकते हैं कि यह चोटी जो कि माउंट एवरेस्ट के बाद पृथ्वी की दूसरी सर्वोच्चतम चोटी मानी जाती है। तो ये पॉइंट थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए अच्छा, एक क्वेश्चन यहाँ से हम बात करते हैं कि पीओके की यहाँ पे बात की गई है, पाक अधिकृत कश्मीर। तो नीचे क्या आप कमेंट करके बता सकते हैं कि पीओके की राजधानी क्या होती है, ठीक है। पाक अधिकृत जो कश्मीर है इसकी राजधानी क्या होती है, नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगला प्रश्न हमारा ये बनता है कि काराकोरम पर्वत श्रेणी का पूर्व नाम है। काराकोरम पर्वत श्रेणी का पूर्व नाम क्या था? तो इसको हम लोग कहते हैं कृष्णागिरी, पहले कृष्णागिरी के नाम से जाना जाता था। ए सॉरी ऑप्शन बी बिल्कुल सही होगा। एक ही प्रकार के परमाणु निम्न में किस में मिलता है? एक ही प्रकार का परमाणु निम्न में किस में मिलता है? तो सही होगा प्राकृतिक तत्व, ठीक है, ऑप्शन सी को टिक करेंगे, प्राकृतिक तत्व। अगला प्रश्न ये बनता है कि दो या दो से अधिक शुद्ध पदार्थों को किसी भी अनुपात में, ध्यान रखेंगे यहाँ पे पॉइंट है कि किसी भी अनुपात में मिला देने से बनता है। अगर हम दो या दो से अधिक शुद्ध पदार्थों को किसी भी अनुपात में मिला दें तो उसको हम लोग मिश्रण कहते हैं, ठीक है, मिश्रण कहते हैं। लेकिन अगर यहीं पे निश्चित अनुपात होती तो वहाँ पे हम लोग उसको यौगिक कहेंगे, ठीक है। निश्चित अनुपात होने पर यौगिक, लेकिन किसी भी अनुपात में मिला देने पर वो मिश्रण हो जाता है। नेक्स्ट प्रश्न ये कि जीव विज्ञान शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसने किया था? जीव विज्ञान शब्द का प्रयोग सबसे पहले अगर आपने ऑप्शन ए को टिक किया है तो आप बिल्कुल गलत हैं। सही आंसर होगा लेमार्क तथा ट्रेवेरेनिस, ठीक है, ऑप्शन हम यहाँ पे डी को टिक करेंगे। अगला प्रश्न ये बनता है कि फाइकोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? फाइकोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? तो देखिए यहाँ पे सही आंसर क्या होगा, राइट आंसर हम किस तरह से याद रख सकते हैं। देखिए इसमें कई लोग कंफ्यूज होते हैं, एक छोटा सा मैं तरीका आपको बताता हूँ। सफाई, ठीक है, सफाई और कमाई। अगर आपने पढ़ाई लिखाई नहीं की तो क्या करेंगे, सफाई करके कमाई करनी पड़ेगी, अक्सर बोला जाता है। तो सफाई करके कमाई यानी स से शैवाल और फा, फाई से फाइकोलॉजी, शैवालों का अध्ययन फाइकोलॉजी कहलाता है और कवकों का अध्ययन माइकोलॉजी कहलाता है। आई होप कि ये पॉइंट आपने समझ लिया होगा। तो फिलहाल करेक्ट आंसर हमारा ऑप्शन ए हो जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, महारानी विक्टोरिया को भारत की सम्राज्ञी नियुक्त किया गया था कब? तो ये क्वेश्चंस का राइट आंसर अगर हम बात करें तो सही होगा ऑप्शन सी 1876, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बनता है? अगला प्रश्न है कि सम्राज्ञी विक्टोरिया ने अठारह की घोषणा में भारतीयों को बहुत सी चीज़ें दिए जाने का आश्वासन दिया था। निम्न आश्वासनों में से कौन सा ब्रिटिश शासन ने पूरा किया था? तो ब्रिटिश शासकों के द्वारा जो पूरा किया गया था वो क्या था? देसी राजवाड़ों की यथास्थिति बनाए रखी जाएगी, ऑप्शन हम बी को टिक करेंगे, ठीक है, बी बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट प्रश्न बनता है कि 1909 के इंडियन काउंसिल एक्ट ने किस बात की व्यवस्था की थी?
इंडियन काउंसिल एक्ट में किस बात की व्यवस्था की गई थी जिसको हम लोग मिंटो मार्ले सुधार अधिनियम के नाम से भी जाना जाता है? इसमें सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व की बात कही गई थी, ऑप्शन हम बी को टिक करेंगे। 1922 में निम्नलिखित में से किसके द्वारा उद्धार व्यक्त किया गया था कि भारतीय संविधान भारतीयों की इच्छा अनुसार होगा? ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा कि भारतीय संविधान भारतीयों की इच्छा अनुसार होगा। सही आंसर है ऑप्शन ए, महात्मा गांधी। वीडियो के लास्ट में क्यूज का क्वेश्चंस भी मैंने रखा है, तो वीडियो को बीच में छोड़ करके मत जाइएगा, लास्ट तक देखिए और क्विज का राइट आंसर नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। संविधान सभा के विचार का औपचारिक रूप से प्रतिपादन किसके द्वारा किया गया था? संविधान सभा के विचार का औपचारिक रूप से प्रतिपादन किसके द्वारा किया गया था? तो सही आंसर यहाँ पे हो जाएगा एम एन राय के द्वारा, ठीक है, ऑप्शन सी करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की भारतीय संविधान सभा का प्रारूप, जिसको मसौदा कहते हैं, मसविदा यहाँ पे लिखा गया, मसौदा समिति के अध्यक्ष कौन थे? प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट लेकिन बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, आपने राइट आंसर डेफिनेटली गेस किया होगा, बी आर अंबेडकर, ठीक है, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी जो थे मसौदा समिति के अध्यक्ष थे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि भारतीय अर्थव्यवस्था के वैश्वीकरण का क्या अर्थ है? भारतीय अर्थव्यवस्था के वैश्वीकरण का क्या अर्थ होता है? तो वैश्वीकरण का अर्थ होता है कि दूसरे देशों के साथ आर्थिक संबंधों पर लगे प्रतिबंधों को यथासंभव कम से कम करना, ऑप्शन सी सही होगा। नेक्स्ट प्रश्न बनता है कि भारत में अधिकतर बेरोजगारी किस टाइप की है? भारत में अधिकतर जो बेरोजगारी है वो संरचनात्मक बेरोजगारी है, ऑप्शन डी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की फूलों के संवर्धन के विज्ञान को क्या कहते हैं? फूलों के संवर्धन के विज्ञान को हम लोग क्या कहते हैं? इसको कहा जाता है, ऑप्शन हम यहाँ पे किसे टिक करेंगे, बी बिल्कुल सही होगा, फ्लोरिकल्चर, ठीक है, फ्लोरिकल्चर बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन की मुसलमानों के लिए अतिरिक्त निर्वाचन मंडल प्रारंभ में किसके द्वारा लाया गया था? मुसलमानों के लिए अतिरिक्त निर्वाचन मंडल प्रारंभ में किसके द्वारा लाया गया था? तो मार्ले मिंटो सुधार अधिनियम 1909, ऑप्शन बी बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की प्रच्छन्न बेरोजगारी का क्या अर्थ है? प्रच्छन्न बेरोजगारी का क्या अर्थ होता है? तो प्रच्छन्न बेरोजगारी हम उसे कहते हैं आवश्यकता से अधिक लोगों को कार्यरत होना, ठीक है। अगर मान के चलिए सिंपल से अगर भाषा में समझे तो अगर कोई काम है जहाँ पे सिर्फ और सिर्फ दो लोग इस काम को पूरे अच्छे तरीके से कर सकते हैं, लेकिन ज़बरदस्ती इसमें तीन लोगों को इंक्लूड कर दिया गया, तो क्या करेंगे कि जो तीसरा व्यक्ति होगा, यानी कहने का मतलब ये हुआ सिंपल सी भाषा में समझिए कि तीन लोगों का काम तो ये था नहीं, लेकिन दो लोग अच्छे से कर सकते थे, तीसरा व्यक्ति इसमें इंक्लूड हो गया, तो तीनों लोग अपनी पूरी क्षमता से इस कार्य को नहीं करेंगे। तो यही कहा जाता है कि प्रच्छन्न बेरोजगारी होता है, यानी आवश्यकता से अधिक लोगों को कार्यरत होना, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न ये बनता है कि मानव सूचकांक किसने बनाया था? मानव सूचकांक जो है वो किसने बनाया था? तो सही आंसर क्या होगा, UNDP, United Nation Development Programme, option D को टिक करेंगे। नेक्स्ट प्रश्न क्या है कि त्यागराज कौन थे? त्यागराज जो है वो कौन थे?
सही आंसर ऑप्शन सी को टिक करेंगे, एक संगीतज्ञ थे कर्नाटक के, काफ़ी ये फेमस संगीतज्ञ थे, ऑप्शन सी सही होगा। देखिए मैंने पूरी पूरी कोशिश की है कि हर टॉपिक से एक से दो क्वेश्चंस इंक्लूड मैंने किया है, ठीक है। जहाँ से ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे जाते हैं एग्जाम्स में वो वो पोर्शन से मैंने ज़्यादा क्वेश्चंस लिया है और जहाँ से कम पूछे जाते हैं मैंने उसी अकॉर्डिंग क्वेश्चंस को अरेंज किया, ठीक है। तो संगीत की दुनिया में सितार के जादूगर नाम से किसे जाना जाता है? सितार के जादूगर के नाम से किसे जाना जाता है संगीत की दुनिया में? तो सही आंसर यहाँ पे होगा रहीम सेन, ठीक है, ऑप्शन सी को टिक करेंगे। और कुछ पॉइंट्स जो कि आपको यहाँ पे जानना जरूरी है। रहीम सेन सम्राट तानसेन के सेनी घराने के सदस्य थे। उनकी और उनके पुत्र अमृत सेन की जोड़ी जो कि सितार की दुनिया में बेहद प्रसिद्ध थी, ठीक है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न क्या कह रहा है कि तानसेन का मूल नाम क्या था, बताइए। तानसेन का मूल नाम क्या था? तानसेन जो थे वो अकबर के दरबार में रहते थे और ये नवरत्नों में से एक थे और इनका जो नाम था रामतनु पांडे, ठीक है, ऑप्शन हम बी को टिक करेंगे, रामतनु पांडे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन एक उत्तर भारतीय नृत्य, उत्तर भारतीय नृत्य बहुत ज़्यादा क्वेश्चन रिपीट हुआ है, ये ध्यान रखिएगा कि उत्तर भारतीय नृत्य या फिर उत्तरी नृत्य, तो ध्यान रखिएगा करेक्ट आंसर होगा कथक, ठीक है, कथक उत्तर भारत का नृत्य। नेक्स्ट क्वेश्चन की कुचिपुड़ी किस राज्य की नृत्य शैली है? ये क्वेश्चन भी इतना ज़्यादा रिपीट हुआ है कि मैं आपको क्या बताऊं। कुचिपुड़ी जो है वो किस राज्य की है? तो ऑप्शन बी को टिक करेंगे, आंध्र प्रदेश, ठीक है, आंध्र प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? रंगोली भारत के किस क्षेत्र की प्रमुख कला है? कला शैली है रंगोली। तो रंगोली भारत के किस क्षेत्र की कला शैली है? तो महाराष्ट्र यहाँ पे सही आंसर होगा, ऑप्शन बी को टिक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए कि क्या है कि खो खो में कितने खिलाड़ी एक टीम में होते हैं? खो खो में कितने खिलाड़ी एक टीम में होते हैं? तो बिल्कुल सही आपने ऑप्शन डी को टिक किया, ऑप्शन डी करेक्ट है, नौ खिलाड़ी होते हैं। देखिए एक पॉइंट यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं कि खो खो शब्द संस्कृत के शब्द स्यू से लिया गया, जिसका अर्थ होता है उठो और जाओ, ठीक है, उठो और जाओ। तो क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि खो खो का अर्थ क्या होता है, तो उठो और जाओ, और इसका आ, किस भाषा से लिया गया? संस्कृत के स्यू से लिया गया, ठीक है। अब बात करते हैं क्यूज क्वेश्चंस, तो चलिए क्यूज क्वेश्चंस देखते हैं। तो क्यूज का क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, नीचे कमेंट करके बताइएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हुआ कि पृथ्वी के कोर में किस तत्व की प्रधानता होती है। तो मुझे उम्मीद है कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर आप डेफिनेटली कर ही देंगे और साथ साथ नीचे कमेंट करके बताइए कि आउट ऑफ 50 से आपकी स्कोरिंग क्या रही और आपने क्या आज की इस कट ऑफ को क्लियर किया जो मैंने आपको चैलेंज दिया था। वीडियो कैसी लगी नीचे कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें और क्या सुझाव रही आप पूछे वो भी कमेंट करके बता सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा, साथ साथ अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा और इसी तरह की रोजाना एक मॉक टेस्ट के लिए आप हमारे साथ जुड़े रह सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन रखिएगा। मिलते हैं किसी और वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thanks for watching, keep watching, keep learning, have a good day.
दोस्तों आज की इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको Unacademy के बारे में बताना चाहूँगा। Unacademy लाया है आपके लिए एक Free Plan जिसमें आपको बिहार के टॉप एडुकेटर से पढ़ने का सुनहरा मौका मिलेगा। उसी के साथ आपको मिलेगा 300 से ज़्यादा free live classes, live doubt clearing के साथ 20,000 से ज़्यादा practice questions, free mock test और उनके एनालिसिस भी, साथ ही साथ और भी बहुत कुछ।
आप सब जानते हैं कि हमारे प्रिपरेशन के लिए मॉक टेस्ट कितने ज़रूरी हैं। अब घबराने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि Unacademy पर आप दे सकते हैं मॉक टेस्ट, वो भी बिल्कुल फ्री में। टी ट्वेंटी टेस्ट सीरीज में बीस क्वेश्चंस में बीस, बीस मिनट्स में बीस क्वेश्चंस जो कि आप रोज़ दे सकते हैं, और उसी के साथ every Sunday BPSC prelims mock test दे सकते हैं। ये सब कुछ बिल्कुल फ्री में। मैं आपको बता दूं कि इस प्लान को एक्टिवेट करने के लिए प्ले स्टोर से डाउनलोड करें Unacademy लर्निंग ऐप और सेलेक्ट करें BPSC गोल और यूज़ करें हमारे रेफरल कोड NIRANJAN10 का। सिर्फ यही नहीं, Unacademy पर आप ले सकते हैं प्लस सब्सक्रिप्शन आपकी कंप्लीट तैयारी के लिए। एक ही सब्सक्रिप्शन में पाएँ अनलिमिटेड बेनिफिट्स, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं learn from Bihar top educators, साथ ही साथ dedicated batches for all exams, BPSC mains pre और साथ ही साथ Bihar SI की, यानी कंप्लीट प्रिपरेशन एक ही जगह पे हो जाएगी। और दोस्तों आप वीडियोस डाउनलोड भी कर सकते हैं और आगे कभी भी देखने के लिए तो आपको कुछ भी सोचने की ज़रूरत नहीं है। तो हो गई ना पूरी तैयारी एक जगह। आइए जानते हैं कि प्लस सब्स प्लस कोर्स के बारे में। अगर आप BPSC Prelims और मेंस की कंप्लीट प्रिपरेशन करना चाहते हैं बिल्कुल Hindi Medium में फुल गाइडेंस के साथ, तो आपके लिए Foundation Batch, इसमें आपको प्री प्लस मेंस का कंप्लीट कोर्स कराया ही जाएगा। ये स्टार्ट हो रहा है 19 जनवरी से। और अगर आप Foundation Batch English Medium में पढ़ना चाहते हैं तो वो ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है लास्ट वीक में, तो बिल्कुल भी देर ना करें अपनी तैयारी शुरू करने में। अगर आपने इस बार का प्रीलिम्स दिया है और मेंस के प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो इनरोल करें लक्ष्य बैच में। इसमें आप सारे जीएस के सब्जेक्ट टॉप एडुकेटर्स के द्वारा कवर कराए जाएंगे, उसी के साथ आंसर राइटिंग भी प्रैक्टिस कराई जाएगी। ये स्टार्ट हो रहा है 18 जनवरी से, तो सारे कोर्स की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दी है। Unacademy का सब्सक्रिप्शन लेने के लिए आप बस प्ले स्टोर से Unacademy लर्निंग app download कीजिए, इसमें अपना गोल BPSC चूज़ कीजिए, प्लस कोर्स में जाकर के अपने मन चाहे बैच कोर्स के लिए इनरोल कर, करने के लिए गेट सब्सक्रिप्शन पर क्लिक कीजिए। और इतना ही नहीं, सब्सक्रिप्शन पर डिस्काउंट भी पाने के लिए मेरे रेफरल कोड जो कि NIRANJAN10 का आप यूज़ कर सकते हैं, जिसमें आपको इंस्टेंट 10% का डिस्काउंट भी मिल जाएगा। तो देर किस बात की दोस्तों, आज ही डाउनलोड कीजिए Unacademy लर्निंग ऐप और BPSC क्रैक करने के लिए रेडी हो जाए।